उन्होंने ये भी कहा था कि अगर bhartiya janta party या किसी दल या समाजवादी पार्टी या किसी दल से अगर गठबंधन होता है तो गठबंधन से ही हम चुनाव लड़ाएंगे। गठबंधन नहीं हुआ, हम लोगों ने चुनाव में हिस्सा नहीं लिया। माननीय राजा भैया जी ने कभी राजनीति नहीं किया, सेवा भाव से उन्होंने राजनीति किया और उनके सेवा भाव आपने देखा होगा कि प्रतिवर्ष 101 कन्याओं की शादी, गरीब कन्याओं की, या तमाम विधानसभाओं के चुनाव, टाउन एरिया पंचायतों के चुनाव में bhartiya janta party, समाजवादी पार्टी ने कैंडिडेट खड़ी किए, लेकिन फिर भी राजा भैया के कैंडिडेट बहुत सारा हर जगह से जीते हैं, ये उनकी उपलब्धि रही।
जीते हैं। उत्तर प्रदेश में लोकसभा चुनाव की सरगर्मियां बहुत तेज है, लेकिन उत्तर प्रदेश की कौशाम्बी लोकसभा सीट इस वक्त बहुत चर्चा में है। चर्चा इस वजह से कि वहां पर राजा भैया यानी रघुनाथ प्रताप सिंह के पार्टी का नाम बहुत चर्चा में है, क्योंकि कौशाम्बी लोकसभा सीट की दो लोकसभा यानी विधानसभा सीट बाबागंज और कुंडा उसी क्षेत्र में आती है। ऐसे में राजा भैया फैक्टर बहुत कारगर सिद्ध हो रहा है और ऐसा माना जा रहा है जिस प्रत्याशी के समर्थन में राजा अपना समर्थन देंगे वो प्रत्याशी जीत हासिल करेगा। लेकिन हमारे साथ बात करने के लिए राजा भैया के पार्टी के प्रमुख कहे जा सकते हैं, राइट हैंड कहे जा सकते हैं और उनके बहुत बड़े सहयोगी शैलेंद्र सांसद जी हैं। ये तीन बार के सांसद भी रह चुके हैं और कई बार मंत्री पद पे भी रह चुके हैं। इनसे हम समझेंगे आखिरकार राजा भैया फैक्टर किस तरह से इस लोकसभा चुनाव में काम कर रहा है। सर, बड़ी चर्चा है, सब कह रहे हैं कि ये जीतेगा वो जीतेगा, भाजपा कह रही है हम जीतेंगे, लेकिन लोकसभा सीट में, कौशाम्बी लोकसभा सीट में यहाँ का समीकरण ही उल्टा है और राजा फैक्टर बहुत कारगर है।
सबसे पहले तो आपके चैनल को बहुत बहुत धन्यवाद और शुभकामनाएं कि आपका चैनल और चाहे यूट्यूब हो या मेन चैनल आगे तरक्की करे, ये मेरी शुभकामनाएं हैं। जहां तक आपने पूछा कौशाम्बी 50 लोकसभा सीट के लिए चुनाव बहुत ही दिलचस्प मोड़ पर है और अब मुश्किल से 4 दिन रह गए हैं मतदान में। तो ऐसे स्थिति में मैं आपसे क्या कहूँ, लेकिन इतने कहना चाहूँगा कि पांचों लोकसभा में जो विधानसभाएं हैं वो काफ़ी महत्वपूर्ण हैं, अपनी अपनी जगह सभी विधानसभाओं का अपना महत्व है। जहाँ तक आपने बात किया कि प्रतापगढ़ की जो दो विधानसभा है, कुंडा और बाबागंज, वो काफ़ी महत्वपूर्ण है, चूँकि हमारे राष्ट्रीय प्रमुख राजा भैया जी की भी सीट है और बगल में विनोद सरोज जी जो हमारे विधायक हैं उनकी सीट है। इस बीच जैसा चैनल से आप लोगों से मालूम हो रहा है कि लड़ाई इधर कौशाम्बी में है, लेकिन उधर दो विधानसभा निर्णायक मोड़ पर है। तो मेरा ऐसा मानना है और आपको जानकारी भी हो चुकी होगी कि अभी चौदह तारीख को माननीय राजा भैया जी हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने बहुत ही विस्तार से अपनी बात कही उन्होंने, और पहले भी उन्होंने कह दिया था, क्योंकि इसके पहले 2019 का चुनाव हम लड़े थे, नई पार्टी बनी थी और निर्दलीय के रूप में हम चुनाव लड़े थे, फिर भी अच्छा वोट मिला था उस दो विधानसभा से। इधर हमें कम वोट मिला, कुछ पोलराइजेशन हुआ, बहरहाल वो पुरानी बात है। लेकिन वर्तमान समय में निर्णायक मोड़ को देखते हुए अब आप लोग की अपनी अपने अनुमान है, राजा ने स्पष्ट कह दिया कि हम चुनाव पहले भी घोषणा कर चुके हैं कि अपने दल से नहीं लड़ाएंगे, इसलिए चुनाव हम नहीं लड़े। और उन्होंने ये भी कहा था कि अगर bhartiya janta party या किसी दल या समाजवादी पार्टी या किसी दल से अगर गठबंधन होता है तो गठबंधन से ही हम चुनाव लड़ाएंगे। गठबंधन नहीं हुआ, हम लोगों ने चुनाव में हिस्सा नहीं लिया। और उन्होंने स्पष्ट कहा कि हर व्यक्ति स्वतंत्रता है और जो आपकी कसौटी पे अच्छा प्रत्याशी हो उसका चयन करके आप वोट दे सकते हैं। नोटा का प्रयोग मत कीजिएगा और मतदान अवश्य करिएगा, उन्होंने अपील किया है। इस बीच अब दो विधानसभाओं में समाजवादी पार्टी और bhartiya janta party के जो प्रत्याशी हैं कितना कारगर होते हैं, कितना वो मेहनत करके अपने तरफ अपने पक्ष में मतदाताओं को आकर्षित करते हैं, ये उनके ऊपर डिपेंड करेगा।
अच्छा, एक चीज़ देखा गया सर कि सब जगह सारे प्रत्याशी कौशाम्बी में हिट हो जाते हैं, लेकिन बाबागंज और कुंडा में जाके फेल हो जाते हैं।
उसका मुख्य कारण है कि माननीय राजा भैया जी ने कभी राजनीति नहीं किया, सेवा भाव से उन्होंने राजनीति किया और उनके सेवा भाव आपने देखा होगा कि प्रतिवर्ष 101 कन्याओं की शादी, गरीब कन्याओं की, हर अपने चारों दोनों विधानसभा के ब्लॉकों में नेत्र शिविर मुफ्त, बेहतर इलाज, गंभीर बीमारियों में बेहतर से बेहतर सुविधा, चाहे मुख्यमंत्री कोष से हो, अपने निधि से हो या व्यक्तिगत तौर पे गंभीर बीमारी, कैंसर है, हार्ट है, किडनी है, उसका इलाज करवाते हैं और बेहतर सुविधा देते हैं। यहाँ तक कि आपने देखा होगा कि हर लोकसभा में आपने देखा होगा या विधानसभाओं में जाते होंगे, स्वयं वो टी वी एस फिफ्टी गाड़ी लेके मोटरसाइकिल विकलांगों को वितरित करते हैं, जिसकी लागत करीब अस्सी पचासी हज़ार रुपये होती है। उनके क्षेत्र में देखिए सब हाथ वाली साइकिल नहीं बल्कि मोटरसाइकिल से चलते हैं। और मैंने देखा कि दौरे जब उनके साथ होते थे, भ्रमण होता था, उस बीच अगर कोई भी विकलांग मिलता था तो उसे दो ढाई तीन हज़ार रुपये पेट्रोल के लिए पैसे भी दे देते थे। ये उनकी जनसेवा नीति से ही उनकी राजनीति है। और ये बात सत्य है कि पूरे उनके विधानसभा अगल बगल मिला के दस हज़ार ठाकुर हैं, लेकिन हर बिरादरी के लोग, हर जाति के लोग उनको जो है मतदान करते हैं और भारी बहुमत से वो विजयी होते हैं। और अभी इधर कुछ राजनीतिक दलों का समर्थन भी रहा, लेकिन निर्दलीय के रूप में, चाहे वो जिला पंचायत हो या विधान परिषद के चुनाव में अक्षय प्रताप जी, गोपाल भैया जी का चुनाव हो, या तमाम विधानसभाओं के चुनाव, टाउन एरिया पंचायतों के चुनाव में bhartiya janta party, समाजवादी पार्टी ने कैंडिडेट खड़ी किए, लेकिन फिर भी राजा भैया के कैंडिडेट बहुत सारा हर जगह से जीते हैं।
जीते हैं।
ये उनकी उपलब्धि रही।
अच्छा, एक आज परसों से एक फ़ोटो बहुत वायरल हो रही है, आपने भी देखा होगा सोशल मीडिया पे। आ, जो बीजेपी के मौजूदा सांसद हैं वो राजा भैया से मिलने गए थे। जब मिल के वापस आ रहे तो उन्होंने हाँ उंगली दिखाई, उंगली दिखाते हुए kaushambi जो मौजूदा सांसद उनकी तरफ उंगली दिखा रहे थे। इसके कुछ मायने निकलते हैं?
देखिए, ये भ्रामक प्रचार है। राजा से जो एक बार मिला है राजा भैया जी से, वो राजा का होके रह गया है। बहुत ही शालीन, सभ्य और मिलनसार हैं और सबका सम्मान करते हैं। और जो फोटो दिया गया है वो एक तरीके से देखिए, फोटोएँ बहुत से होती है, हर एंगल की फ़ोटोएँ होती हैं। उन्होंने इशारा किया कि गाड़ी नज़दीक मंगवा लीजिए, चूँकि उनके साथ एमओएस आपके भारत सरकार के मंत्री भी थे, विनोद सरोज जी सांसद जी थे, गाड़ी के लिए उन्होंने इशारा किया। अब उसका गलत अर्थ लगा के, अब चूँकि चुनाव में हर तरीके के हथकंडे अपनाए जाते हैं, राजा ने ऐसा नहीं किया। राजा ने हर व्यक्ति का, हर छोटे से छोटे व्यक्ति मतदाता का वो सम्मान करते हैं।
अच्छा, आप बहुत करीबी रहे हैं राजा के, इस बार इलेक्शन में क्या लग रहा है, राजा का रुख क्या हो सकता है?
अब राजा राजा का रुख उन्होंने स्पष्ट कर दिया चौदह तारीख को राजा आ, का क्षेत्र निर्णायक होगा, ये आप लोगों का मानना है। लेकिन उन्होंने अपील कर दिया है कि स्वतंत्र रूप से सब मतदान करें, अवश्य करें, नोटा का प्रयोग न करें और जो बेहतर आपकी कसौटी पे जो भी बेहतर लगे कैंडिडेट उसको आप मतदान कीजिए।
अच्छा, तो एक अंतिम सवाल है सर, आप कई बार के सांसद रहे हैं, लेकिन ये लोकसभा सीट बहुत इंपॉर्टेंट है, खासकर कुंडा और बाबागंज, तो ऐसे में इस बार भी कुछ इफेक्ट देने वाला है?
देखिए, हर विधानसभा का अपना महत्व है और जब स्वतंत्र रूप से मतदाताओं को एक अपना प्रतिनिधि चुनने का मौका मिला है तो मेरी भी यही अपील है कि जो बेहतर लगे कैंडिडेट उसका जो है, उसके प्रति जो है आप मतदान कीजिए, जो आपकी कसौटी पे खरा उतरे। सबसे पहले तो जनप्रतिनिधि चाहे प्रधान हो, प्रधान से लेकर और एमपी तक की मैं बात करता हूँ, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का कहना है कि जनप्रतिनिधि कोई भी हो, जन सुलभ हो। कभी भी किसी व्यक्ति की आवश्यकता पड़े तो कम से कम वो हाजिर हो और उसके जो भी कार्य हैं, ज़्यादातर कार्य आपने देखा होगा कि थाना, तहसील और कचहरी से ही काम होते हैं, एसपीडीएम से, तो ये बहुत बड़ी बात नहीं किया जा सकता। लेकिन जनप्रतिनिधि को जन सुलभ होना चाहिए और जनता के प्रति जवाबदेह होना चाहिए, ये हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का कहना है।
अच्छा, अंतिम सवाल है सर, इस बार भी चुनाव में राजा भैया फैक्टर काम आने वाला है?
अब देखिए, अब आप लोग ऐसा समझते हैं तो मेरे ख्याल से हर विधानसभा का अपना फैक्टर है और एक समान रूप से देखना चाहिए। राजा भैया जी का अपना एक क्रेज़ तो है ही, महत्व तो है ही है, और ख़ासकर युवकों के वो आइकॉन हैं और युवक उनके ऊपर बहुत आकर्षित होता है। केवल एक तस्वीर, एक फ़ोटो लेने के लिए राजा भैया केवल कुंडा, प्रतापगढ़, बाबागंज में ही नहीं बल्कि वो देश के सर्वमान्य नेताओं में हैं, उनका क्रेज है। जिस वक्त वो मंच पे खड़े होते हैं या विधानसभा के उनके वक्तव्य देखिए, उनके भाषण देखिए, स्पीच देखिए, तो लगता है कि उनके अंदर विद्वता है और बहुत ही जानकारी है। मैं तो ईश्वर से प्रार्थना करता हूं कि ईश्वर उन्हें दीर्घायु करे, स्वस्थ रहे और इसी तरीके से नेतृत्व करें ताकि देश की राजनीति की क्षितिज पर जाए। ये मेरी उनके प्रति शुभकामनाएं और एक ईश्वर से प्रार्थना है।
मतलब ये थे हमारे साथ शैलेंद्र सांसद जी, ये तीन बार के सांसद और मंत्री पद पे भी रह चुके हैं। इस वक्त ये राजा भैया की पार्टी में हैं और अच्छे पद पर हैं और इनका ये कहना है राजा भैया का जो व्यक्तित्व है उनका प्रभाव तो उन दोनों सीट पे रहता है। राजा ने पहले स्पष्ट कर दिया हम किसी का समर्थन नहीं करेंगे, लेकिन उनकी एक अपील, किसी को भी मतदान करें लेकिन वो मजबूत और अच्छी सरकार बनाए इसके लिए करें। लिहाजा उनकी अपील पर उनके मतदाता यानी बाबागंज और कुंडा के लोग ध्यान देंगे। आनंद राज, UP Tak, प्रयागराज।